हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी लोगों का up board hap classes में। मैं विपिन सिंह, आपका भौतिक विज्ञान टीचर, एक बार फिर से आपके सामने। लेक्चर नंबर की अगर बात करें बेटा तो लेक्चर नंबर 11 है और क्लास ट्वेल्थ की आपकी फिजिक्स जो कि चैप्टर है किरण प्रकाश एवं प्रकाशिक यंत्र, उसको हम पढ़ रहे हैं। दस लेक्चर कंप्लीट हुए हैं और पिछले लेक्चर्स अगर आपने नहीं देखे हैं, पहली बार क्लासेस लगा रहे हैं up board hap चैनल पर या UP board hap classes पर, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके रखें बेटा, क्योंकि आपको आगे आने वाली लेक्चर्स टाइम पर मिल पाएँ। ठीक है, तो अगर आप सब्सक्राइब करके रखेंगे तो आपको क्लासेस ढूंढने में भी परेशानी नहीं होगी, जब भी क्लासेस आएंगी आपको मिल जाएंगी तुरंत। ठीक है, तो लेक्चर नंबर ग्यारह है। इस लेक्चर में हम बेटा क्या पढ़ने वाले हैं ये आपको बता दे रहा हूँ मैं। तो जो पहली चीज़ है जो हम पढ़ेंगे वो है लेंस की शक्ति। शक्ति बोलते हैं, ठीक है, सामर्थ्य, क्षमता, जो भी आप बोलना चाहें। तो पावर एक तरह से हम निकालेंगे लेंस की। ठीक है, लेंस की पावर क्या है ये हम पढ़ेंगे। दूसरा पॉइंट हम देखेंगे लेंस एवं दर्पण का संयोजन। अच्छा, इसको एक दूसरे शब्द से भी या दूसरे तरीके से भी बोला जाता है। इसको बोला बोला जाता है बेटा लेंस को रंजित करना। ठीक है, रजित करना या रंजित करना, रजित करना भी बोलते हैं। तो रजित मतलब एक तरह से दर्पण बना देना। ठीक है, तो ये दो चीज़ें हैं। और तीसरा एक हम क्वेश्चन भी सॉल्व करेंगे, एक प्रश्न भी सॉल्व करेंगे। तो ये है इस लेक्चर का बायोडेटा कि क्या हम पढ़ने वाले हैं, क्या क्या होगा, किस प्रकार से चलेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। लेंस की शक्ति, power of lens को समझते हैं। power of lens है क्या, तो उसको समझने से पहले एक बार आपको फोकस जो हमने फॉर्मूला निकाला था फोकस वाला, वो आपको बता देते हैं। तो लेंस से रिलेटेड हमने जो भी फॉर्मूले पढ़े हैं बेटा, लेंस से रिलेटेड ना बोल के हम बोल सकते हैं जो इंपॉर्टेंट फॉर्मूले अभी तक हमने पढ़े हैं, कर्व्ड सरफेस के लिए हो चाहे वो था बेटा mu by V minus one by U बराबर mu minus one multiply by one by R के। ये पहला फॉर्मूला है जो वक्रीय सतह से अपवर्तन के लिए आपको पढ़ाया मैंने। अच्छा, दूसरा फॉर्मूला क्या है? दूसरा फॉर्मूला है बेटा लेंस निर्माता का सूत्र, जिसमें आपने देखा, मैंने आपको बताया कि one by V minus one by U equals to आपने लिखा म्यू माइनस वन और ये आया यहाँ पर one by R one minus के वन बाई are to. मैंने आपको बताया था ये चेंज कर लीजिएगा, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने ये चेंज कर लिया होगा।
तीसरा फॉर्मूला इसी से अगर देखें, या इसको मैं बोल सकता हूँ तीसरा फॉर्मूला, इसको हम बेटा one by V minus one by U को एफ भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो वन बाई एफ के साथ भी ये फॉर्मूला बनाया जाता है और जो कि सेम रहेगा, लेफ्ट हैंड साइड में सेम रहेगा, राइट हैंड साइड में आप देखेंगे वन बाई एफ आ जाएगा, ओके, बाकी कोई अंतर नहीं है। इन दो फॉर्मूलों को अगर हम साथ में देखें तो चौथा फॉर्मूला निकल के आता है जो कि आपने पहले भी पढ़ रखा है, और ये होता है lens formula one by F equals to one by V minus one by U. ये फार्मूला तो आपने क्लास टेंथ में भी पढ़ रखा है, ये फार्मूला काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये दोनों फार्मूले सेम है बेटा, ये दोनों सेम है, ठीक है। इन दोनों इन दोनों फार्मूले में अगर देखें तो सिर्फ यहाँ पर चेंजेस दिख रहा है, जो कि वन बाई एफ बराबर one by V minus one by U ही है। तो one by V minus one by U की जगह आप वन बाई एफ रख सकते हैं या वन बाई एफ की जगह पर आप ये रख सकते हैं। ये फार्मूला अलग है, ठीक है, और ये फार्मूला अलग। तो कुल तीन तरह के फार्मूले आपके सामने हैं, ये इंपॉर्टेंट है। अच्छा, लेंस का फोकस निकालना तो हमने सीख लिया है, लेंस का आवर्धन भी हमने सीखा। लेंस के आवर्धन के लिए सूत्र था m equals to V by U और इसको हम आई बाई ओ या फिर एच डैश बाई एच लिखते हैं। तो ये फॉर्मूला है आवर्धन का, we by you दूरी के हिसाब से लेते हैं तो we by you लिखते हैं, अगर आकार के हिसाब से ले तो आई बाई ओ या फिर एच डैश बाई एच लिखते हैं। तो ये आवर्धन का फॉर्मूला है जो कि आपने देखा। अब हम लेंस की शक्ति की बात करेंगे, power of lens की बात करेंगे, और power of lens को बेटा कैपिटल पी से हम दर्शाया करते हैं, ओके। तो कैपिटल पी से, बड़ी पी से इसको प्रदर्शित करते हैं। और पावर क्या है बेटा, इसको हम थोड़ा आपको बता देते हैं। तो पावर लेंस की क्या होती है, तो सिंपल सा कहा गया है कि लेंस के फोकस दूरी के व्युत्क्रम को लेंस की शक्ति वो कहते हैं, ठीक है, लेंस की शक्ति कहते हैं, ठीक है। तो कोई भी अगर लेंस है उसका जो फोकस है उसका व्युत्क्रम कर देंगे तो वो पावर बन जाएगा या पावर बताएगा, ठीक है। मात्रक अगर देखूं, पावर का मात्रक, ठीक है, मात्रक क्या हो जाएगा बेटा, मात्रक इसका होता है बेटा डायोप्टर। ये मात्रक भी याद रखना, ये एक नंबर के प्रश्न में पूछ लिया जाता है आपके बोर्ड लेवल के हिसाब से अगर देखा जाए तो इंपॉर्टेंट है। इसको कैपिटल डी से निरूपित करते हैं, डायोप्टर को बड़े डी से बेटा निरूपित किया जाता है, तो इसको आप डायोप्टर को कैपिटल डी से निरूपित कर सकते हैं, ये डायोप्टर होता है।
ओके, इसका मात्रक, लेंस का जो पावर होता है या लेंस की जो शक्ति होती है उसका मात्रक है। एग्जाम्पल लेते हैं, लेट से कि शक्ति कहते हैं, और यहाँ से अगर मैं देखूं तो अर्थात मैं लिख सकता हूं, परिभाषा के अनुसार अगर देखें तो पावर जो है, शक्ति जो है, ठीक है, ये बराबर है वन बाई एफ के। अच्छा, यहाँ पर एफ जो है मीटर में है, ठीक है, ये याद रखिएगा कि इस टाइम पर जब हम एफ लिखे हैं तो एफ क्या है बेटा, एफ मीटर में है, मतलब दूरी जो है, फोकस दूरी मीटर में दी हो तो ये लिखेंगे, या हम लिखेंगे मीटर को सेंटीमीटर में चेंज करेंगे तो P बराबर आ जाएगा one by hundred by F के, और यहाँ पर F जो है हमने मीटर से सेंटीमीटर में चेंज कर दिया, सेंटीमीटर में, या सेंटीमीटर सेमी लिख देता हूं मैं, सेंटीमीटर में है। तो जब F जो है सेंटीमीटर में होगा तो सौ बटे एफ, और जब मीटर में होगा तो वन बाई एफ, ठीक है, ये याद रखिएगा। बहुत ही बेसिक सा छोटा सा फॉर्मूला है और ये बस आपको इतना याद रखना है। ओके, तो लेंस का पावर क्या है, वन बाई एफ, लेंस का पावर हंड्रेड बाई एफ भी है। यहाँ पर एफ जो है वो सेंटीमीटर में, यहाँ पर एफ जो है वो मीटर में है। क्लियर, मीटर में लेंगे तो वन बाई एफ लिखेंगे, अदरवाइज ये। और दोनों का मात्रक अगर देखेंगे तो डायोप्टर ही है बेटा, मात्रक देखेंगे तो इसका भी मात्रक डायोप्टर, इसका भी मात्रक डायोप्टर ही है। पावर है तो पावर का मात्रक डायोप्टर होगा, डायोप्टर डी। क्लियर। अच्छा, अब दो तरह के लेंस, हम मुख्यतः दो तरह के लेंस पढ़ते हैं, तो नोट कर लीजिएगा। उत्तल लेंस के लिए, उत्तल लेंस के लिए अगर देखें तो फोकस क्या होती है बेटा उत्तल लेंस की, पॉजिटिव, ठीक है, चूंकि फोकस पॉजिटिव इसलिए पावर जो होगी बेटा वो भी पॉजिटिव आएगी, ठीक। और अवतल लेंस के लिए भी देख लीजिएगा, अवतल लेंस के लिए, अवतल लेंस के लिए देखिए तो चूंकि F जो होता है, इसका फोकस जो होता है अवतल लेंस का वो क्या होता है, नेगेटिव, तो जो पावर होगी, इसलिए पावर जो होगी बेटा वो भी नेगेटिव ही होगी। ये याद रखिएगा कि कैपिटल पी है बेटा, स्मॉल पी नहीं है, ठीक है। बहुत ही प्यार से, बहुत ही आराम से समझना है, धीरे धीरे इसलिए चल रहा हूं मैं ताकि आप समझते चले। उत्तल लेंस और अवतल लेंस को और भी शब्दों से बोला जाता है, आप जानते हैं, इसको अभिसारी, इसको अपसारी बोलते हैं, तो नाम याद रखिएगा। यहाँ पर मैं बना भी दे रहा हूँ, ये उत्तल लेंस, तो ये उत्तल लेंस है और ये बेटा अवतल लेंस है। तो उत्तल लेंस के लिए और अवतल, उत्तल लेंस लिए और, और अवतल लेंस के लिए, दोनों के लिए हमने यहाँ पर पावर लिख ली। यहाँ तक तो इजी हो गया, बहुत ही आसान था, ठीक है। अब थोड़ा सा एक केस समझते हैं, इंपॉर्टेंट चीज, लेंसों का संयोजन। आपके बुक में भी ये टॉपिक आपको मिल जाएगा। लेंसों का संयोजन समझते हैं बच्चे कि लेंसों का संयोजन क्या होगा। ओके, मतलब क्या हो अगर दो लेंस एक साथ चिपका करके रख दिए जाएं तो पावर कैसे निकालेंगे उसकी, मुख्यतः हमें यही निकालना है। याद रखिएगा कि दो जो लेंस हम लेंगे वो पतले लेंस ही माने जाते हैं। Let's say कि ये दो लेंस रखें बेटा इस तरह से, ठीक है, ये लेंस वन है, ये लेंस टू है, एल वन और एल टू दो लेंस हैं। पहले लेंस की फोकस दूरी मैं मान लेता हूं कि एफ वन है और दूसरे लेंस की फोकस दूरी एफ टू मान लेता है। इनके बीच में कोई जगह नहीं है, आप देख सकते हैं दोनों टच कर रहे हैं। ये केस नंबर वन है, केस नंबर ये वन है। जब लेंसों के बीच, सॉरी, जब लेंसों के बीच, ठीक है, लेंसों के बीच कोई रिक्त स्थान ना हो। जब लेंसों के बीच कोई रिक्त स्थान नहीं है तो चित्र तो ये हो गया। अच्छा, रिक्त स्थान नहीं हो, इसको इस तरह ना लिख के दूसरे हिसाब से भी लिखा जाता है कि जब दोनों लेंस एक दूसरे को टच कर रहे हो, स्पर्श कर रहे हो, ठीक है, इस प्रकार से रखा गया है कि दोनों लेंस एक दूसरे को स्पर्श करते हुए रखे गए हैं, तब तो स्पर्श करते हुए रखे गए हैं ऐसा लिख लो, या रिक्त स्थान ना हो। मैंने इसको इस तरह से इसलिए लिख दिया ताकि ज़्यादा शब्द आपको समझ में आए। स्पर्श करते हुए रखे गए हैं तो फिर थोड़ा सा स्पर्श यहाँ भी कर, किया जा सकता है, तो रिक्त स्थान नहीं है। अच्छा, लेंस बड़े छोटे भी हो सकते हैं, जरूरी नहीं है कि एक जैसे ही बराबर बराबर के ही लेंस हो, नहीं, छोटा बड़ा भी हो सकता है, उनकी त्रिज्याएं भी अलग अलग हो सकती है, उनकी फोकस दूरी भी अलग अलग हम लेके चल रहे हैं। तो परिणामी जो पावर निकलेगी बेटा, परिणामी शक्ति जो आएगी, परिणामी शक्ति P जो होगी बेटा, मान लीजिए कि इसका पावर क्या है बेटा, P1 है, इसका पावर क्या है, P2 है, तो ये हो जाएगा P1 plus P2 के, ठीक है। अब चूंकि P बराबर हम लिखते हैं एफ, तो यहाँ पर कैपिटल एफ मैं लिख रहा हूँ, आप बुक में देखेंगे लिखा रहता है, आप चाहो तो स्मॉल एफ भी लिख सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। बराबर हो जाएगा one by F one plus one by F two के। तो आप पावर को देखेंगे तो पावर जुड़ा करती है सीधा सीधा से, लेकिन फोकस दूरी एक बटे के साथ जुड़ती है। फोकस दूरी जब जुड़ा करती है दो लेंसों की तो वन बाई करके जुड़ा करती है, ठीक है, एक बटे एफ वन प्लस एक बटे एफ टू इस प्रकार से जुड़ती है, जबकि ये सीधा सीधा जुड़ जाती है, पावर जितनी भी है उसको जोड़ते चले जाएंगे। अच्छा, अगर मैं इसका आवर्धन मैं मान लूँ, इसका आवर्धन मैं मान लेता हूँ कि इसका आवर्धन है एम वन, ठीक है, इसका आवर्धन जो है, ये जो आवर्धन उत्पन्न कर रहा है वो एम टू है, मैग्निफिकेशन पावर जिसको हम बोलते हैं। तो जब एम वन एम टू है तो जैसे P बराबर P one plus P two था, वन बाई एफ बराबर one by F one plus one by F two, ये क्या है? ये है परिणामी फोकस दूरी। अब मैं अगर यहां पर निकालूं परिणामी आवर्धन, परिणामी आवर्धन निकालूंगा बेटा, तो ये क्या आएगा, m बराबर आ जाएगा बेटा एम वन क्रॉस में एम टू। तो आप ये याद रखें कि जो पावर होती है वो सीधा सीधा जुड़ती है लेंस की, फोकस दूरी एक बटे के साथ जुड़ेगी और आवर्धन जो होगा वो गुणा होगा, ठीक है। ये तीनों चीजों में डिफरेंस समझ में आ रहा ना, तीनों चीजें समझ में आ रही हैं, एक साथ दिखा दिया मैंने। ये पहला केस है, ए नंबर है, जब लेंसों के बीच में कोई रिक्त स्थान नहीं है तो इस प्रकार से अगर आपको देखना है तो इस प्रकार से आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। अच्छा, ये ठीक। सेकंड नंबर देखते हैं, जब लेंसों के बीच थोड़ा सा रिक्त स्थान हो तो क्या करेंगे। अभी तो रिक्त स्थान नहीं है, लेकिन अगर लेंसों के बीच में रिक्त स्थान हो तो क्या करेंगे। बी नंबर पार्ट है इसका, जब लेंसों के बीच रिक्त स्थान हो या लेंस एक दूसरे से अलग अलग रखे गए हों, ठीक है, संपर्क में ना हो, जब लेंसों के बीच रिक्त स्थान हो हो तो क्या आएगा। तो इसके लिए पहले तो चित्र बना लेते हैं। लेट्स से कि ये वही चीज है जो लेंस पास पास रखे थे उनको थोड़ा दूर कर दिया, ठीक है, इनको थोड़ा थोड़ा दूर कर दिया, ठीक है। ये लेंस नंबर वन है, ये लेंस नंबर टू है, ओके। अच्छा, <clears throat> यहां पर मैं मान लेता हूं इसकी फोकस दूरी बेटा F1 है और इसकी फोकस दूरी क्या है, F2 है। इसकी पावर मैं मान लेता हूं P1 है, इसकी पावर कितना है, P2 है, जैसा कि अभी हमने माना था। ओके, अच्छा, अब रिक्त स्थान जो है बेटा कितना हो गया इनके, केंद्र से केंद्र तक की दूरी हम मान लेते हैं, यहां से यहां तक की जो दूरी है, ठीक है, फोकस मतलब प्रकाशिक केंद्र से प्रकाशिक केंद्र तक की दूरी दोनों लेंसों के बीच को वो मान लेते हैं d है। अगर ऐसी स्थिति है कि दोनों लेंस थोड़े दूर दूर रखे हैं तो फिर कैसे लिखेंगे? अच्छा, तो फिर हम कैसे निकालेंगे? तो जो परिणामी परिणामी पावर आएगी बेटा, परिणामी शक्ति जो होगी, परिणामी शक्ति बेटा आ जाएगी P बराबर P1 plus P2 minus D P1 P2 के। ये परिणामी शक्ति है जो आपको देखने को मिलेगी। ठीक है, इसका कोई प्रूफ वगैरह नहीं करना है आपको, बस इसका फॉर्मूला आप याद रखें। इसी प्रकार से परिणामी फोकस दूरी आप देखेंगे तो क्या आएगी बेटा, आप चाहें तो यही से निकाल सकते हैं, P को लिख सकते हैं one by F capital F लिख लीजिए, ये वन बाई एफ वन होगा, प्लस क्या है वन बाई एफ टू है, माइनस क्या है बेटा डी, और पी वन पी टू का मतलब एफ वन गुणे एफ टू। तो ये परिणामी फोकस दूरी आ गई। तो परिणामी फोकस दूरी भी आप देख सकते हैं किस प्रकार से निकल के आ रही है। ठीक है, तो जब दूरी d हो गया तो वो d times of P one P two और minus d divide by F one into F two, मतलब वही है दोनों का। वन बाई एफ को आप पी लिख लेंगे, वन बाई एफ वन को पी वन लिख लेंगे, वन बाई एफ टू को पी टू, चिन्ह वही लगे हैं, प्लस माइनस देख लो, डी एक बटा एफ वन और एक बटा एफ टू मतलब P one into P two. तो आप ये फॉर्मूला देखिए, ये फॉर्मूला देखिए, दोनों सेम ही है, बस वो पावर लिखा गया है, ये फोकस लिखा गया है, लेकिन हैं दोनों सिमिलर। ठीक, P equals to चूँकि वन बाई एफ होता है तो इसी हिसाब से चल रहे हैं। और यहाँ पर हम दूरी जो ले रहे हैं वो मीटर में ले रहे हैं। आप क्योंकि जानते हैं जो एस आई मात्रक होता है दूरी नापने का, वो क्या होता है बेटा, मीटर होता है। तो इसलिए मीटर में ही फॉर्मूले जो हम लिखते हैं वो एस आई मात्रक के साथ ही लिखे जाते हैं। ओके, स्टैंडर्ड जो इक्वेशन है वही लिखी गई है यहाँ पर। ओके, अच्छा, तो ये तो पावर था, पावर को हमने समझना था, पावर को हमने समझा भी कि पावर क्या है, लेंस की पावर किसे कहते हैं, कैसे निकालते हैं, लेंस की शक्ति जिसको आप बोलते हैं, डायोप्टर में बोलते हैं। और डायोप्टर को आप देखेंगे तो चूंकि P बराबर क्या है बेटा, आप देखेंगे P equals to one by F है। अगर वन बाई एफ है तो मतलब डायोप्टर क्या है, प्रति मीटर। डायोप्टर का मतलब क्या है, प्रति मीटर। डायोप्टर को आप देखेंगे तो आप लिख सकते हैं प्रति मीटर।
एसआई यूनिट के साथ आप देखेंगे तो, तो प्रति मीटर, या इसको आप लिख सकते हैं मीटर इनवर्स डायोप्टर बराबर। ओके, क्योंकि वन बाई एफ मीटर में। अच्छा, सेंटीमीटर वगैरह तो चेंज करने वाली बात है, मीटर को सेंटीमीटर में चलेंगे करेंगे चेंज तो सब ऊपर आ जाएगा। ओके, ठीक है ना। तो इस प्रकार से आपको देखना है बेसिक बेसिक चीजें। अब बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज आपको सीखनी है और वो है लेंसों एवं दर्पणों का संयोजन। लेंस और दर्पण का संयोजन हमें समझना है। लेंस और दर्पण का संयोजन कैसे करेंगे और किस लेंस का करेंगे? सबसे बढ़िया अगर बात यहाँ पर देखें तो एक ही लेंस का हम कर सकते हैं और वो है उत्तल लेंस या समतल उत्तल लेंस। मतलब उत्तल लेंस से रिलेटेड जो हैं लेंस उन्हीं का कर सकते हैं, अवतल का नहीं कर पाएंगे। करने को कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि हाथ रुक जाएगा, करना स्टार्ट कर देंगे तो रुक जाएगा हाथ या कोई हाथ पकड़ लेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। करने का मतलब नहीं है, सिंपल सी बात मैं ये कहना चाह रहा हूं। मैं आपको समझाता हूं क्यों, ठीक है। मैं उत्तल को पहले करके दिखाता हूं, उत्तल का। अच्छा, एक चीज तो आप जानते हैं कि जैसे मान लीजिए कि एक मेरे पास ये लेंस है, केस नंबर वन देखते हैं, या ठीक है केस नहीं देख के सिंपल सा आपको समझाता हूं पहले मैं। चलिए let's say कि ये एक लेंस है, ओके, उत्तल लेंस आपको दिख रहा है, ये क्या है, उत्तल लेंस। और इसमें उत्तल लेंस में मैंने क्या किया कि एक तरफ मैंने पॉलिश कर दी, कलाई कर दी, ठीक है, रजतकरण कर दिया इसका, रजतीकरण या रजत लगा दिया, रजत मतलब रजत करना मतलब दर्पण बना दिया एक तरफ, एक तरफ पेंट कर दिया। तो ये अगर देखेंगे तो ये लेंस है इधर, और इधर क्या बन जाएगा, इसकी ये वाली सतह क्या बन जाएगी बेटा, दर्पण। मतलब ये अगर देखेंगे तो ये कॉम्बिनेशन है किसका बेटा, एक लेंस है, एक लेंस है और प्लस एक दर्पण है बेटा। तो ये देखो, ये जो है ये लेंस और दर्पण से मिलकर बना है। कैसा दर्पण दिखेगा, दर्पण आप देखेंगे तो ये लेंस है, उत्तल लेंस, और ये क्या है, अवतल दर्पण। उत्तल लेंस और अवतल दर्पण, सिंपल सी बात है, ये आपको देखने को मिल रही है। अच्छा, <clears throat> क्योंकि दर्पण पर ही हमने चिपका कलर किया है, तो जो इसकी त्रिज्या होगी, जो दर्पण की त्रिज्या होगी, इतना जितना आ, कह सकते हैं कि त्रिज्या इसकी होगी उतनी ही इसकी होगी। वक्रता केंद्र दोनों के लिए सेम होगा इस सतह के लिए जितना है उस, क्योंकि इसी सतह पर हमने पॉलिश किया है, तो इसकी ये सतह और इसकी ये सतह का दोनों की त्रिज्या सेम आएगी, ठीक है, ये त्रिज्या सेम होगी, मतलब ठीक है कि अच्छा दोनों की त्रिज्या सेम होगी। मैं मान लेता हूं कि इसकी जो फोकस दूरी है बेटा, ठीक है, इसकी जो फोकस दूरी है, ये ऐसा उत्तल लेंस है जिसकी दोनों की तरफ की त्रिज्याएं बराबर है, ठीक है, ऐसा मान के चल रहे हैं हम, आर वन are to बराबर आर है, इसके लिए हो जाएगा प्लस, इधर से हो जाएगा माइनस, ठीक है, चिन्ह के आपसे हिसाब से आप जानते हैं। मैं मान लेता हूं कि इसका फोकस जो है वो एफ है, एफ लेंस का है ना, तो एफ एल लिख लेते हैं, और फोकस ये मिरर है तो इसको मैं एफ एम लिख ले एम लिख ले रहा हूं, ठीक है, मिरर मतलब दर्पण, ठीक है। अच्छा, यहां पर इस सतह की अगर देखें तो आर वन पहली सतह है जो कि बराबर होगी प्लस are के, क्योंकि यह सतह उधर की तरफ झुकी है। इस सतह के अगर त्रिज्या की बात करेंगे तो क्या होगा, are to को अगर देखेंगे तो माइनस are आएगा, क्लियर है ना, इधर की तरफ झुकी हुई है तो माइनस are, देखते रहिएगा सिंपल सा। अच्छा, वस्तु को इधर रखेंगे, अगर जैसे ये लेंस है तो लेंस के इधर अगर मैं वस्तु को रखूंगा तो कोई प्रतिबिंब बनेगा नहीं, क्योंकि इधर तो पॉलिश है तो इधर से प्रकाश इसके अंदर जा ही नहीं पाएगा, तो मतलब वस्तु को बाएं तरफ रखना पड़ेगा। तो प्रकाश ऐसे जाएगा, कैसे होगा इसके अंदर ये देखते हैं थोड़ा सा। ये तो आपने लेंस को समझ लिया ना, कैसे रजत करण कैसे करते हैं उसको, कैसे उसको दर्पण बनाते हैं, ये आपने समझा। अच्छा, मान लेते हैं कि ये एक लेंस है और इसको पॉलिश कर दिया गया बेटा, ये, और यहां पर मैं मान लेता हूं कि एक वस्तु रखी है, ध्यान से देखिएगा, यहां पर ओ वस्तु रखी है, मैं मान लेता हूं, ठीक, यहां पर ओ वस्तु रखी है। तो अब इस ओ वस्तु का प्रतिबिंब देखते हैं किस प्रकार से बनेगा। ये ओ वस्तु है, इसका प्रतिबिंब देखेंगे तो देखो प्रकाश जब चलेगी तो कहे कहाँ जाएगी बेटा, लेंस के अंदर। पहले कहाँ जाएगी, लेंस। लेंस का अपवर्तनांक मैं मान लेता हूं क्या है बेटा, म्यू। लेंस का अपवर्तनांक क्या है, म्यू है। तो पहले प्रकाश देखो वायु से चलते हुए किसमें गई, विरल से सघन में गई। अच्छा, सघन में जाएगी तो क्या होगा, ये लेंस क्या करेगा, इधर की तरफ मोड़ेगा इसको, प्रकाश को, क्योंकि इधर की तरफ बनाएगा कहीं प्रतिबिंब, ठीक है। और इसको मैं फोकस से दूर रखा हूं ऐसा मान के चलिए, तो मान लो इस तरह से मोड़ा इसने। अब यहां पर जब पड़ेगी तो प्रकाश उस पार नहीं जा पाएगी, क्यों, क्योंकि अब दर्पण है ये, इस सतह से बाहर प्रकाश नहीं निकल पाएगी, क्योंकि ये सतह क्या है, दर्पण है। इधर तो लेंस है लेकिन इधर क्या है, दर्पण है। अब दर्पण पर क्या होता है, इस पॉइंट पर मैं अगर अभिलंब डालूंगा तो इस पॉइंट पर अभिलंब जो होगा ये इसके वक्रता केंद्र की तरफ ले जाएगा। कहां ले जाएगा बेटा, वक्रता केंद्र की तरफ। तो वक्रता केंद्र से, तो वक्रता केंद्र से पास होगा तो ये आ, आई है, आती हुई प्रकाश किरण है, देख ध्यान से देखिएगा, प्रकाश किरण ये आती हुई प्रकाश की किरण है। आपतन कोण अगर देखेंगे आप, आपतन कोण अगर देखें, आपतन कोण, तो परावर्तन, क्योंकि अब यहां पर प्रकाश के परावर्तन का नियम लगेगा। जैसे इस पर अगर प्रकाश गई है इस तरह से, मान लो इस प्रकार से ऐसे प्रकाश आई है, कहीं से प्रकाश ऐसे आ रही है, तो इस पॉइंट पर मुझे क्या डालना पड़ेगा, इस पॉइंट में मैं अभिलंब डालूंगा ऐसे, फिर देखूंगा कोण आई ए है तो कोण आर कुछ ऐसे बनेगा, ठीक ऐसे बनेगा, ये कोण आई बनेगा तो कोण आर बनेगा, आई और आर बराबर होने चाहिए। किसके लिए, दर्पण के लिए। दर्पण तो अपना काम करेगा, दर्पण का गुण तो थोड़ी चला जाएगा, दर्पण का गुण तो उसके पास है। तो आप देखेंगे कि ये क्या होगा, प्रकाश ऐसे गया, यहां पर टकराया, ठीक है, और टकराने के बाद अगर मैं इस पॉइंट पर अभिलंब डालूं, मान लीजिए कि ये प्रकाश, ये इसका वक्रता केंद्र है, सी मान लेते हैं, तो अगर मैं यहाँ पर इस तरह से अभिलंब डालूं तो आप देखेंगे कि जो कोण आई बन रहा है उसी हिसाब से ये कोण आर बनाते हुए जो जो प्रतिबिंब है इस प्रकार से ऐसे बाहर आ जाएगी। तो कुल मिला के आप देखेंगे कि बाहर आएगी तो इधर की तरफ ही लौट आएगी। अच्छा, जब प्रतिबिंब फिर से लौटेगी, इसको मैं थोड़ा सा भी हटा रहा हूं समझाने के लिए था बस आपको, ठीक है। अच्छा, तो प्रतिबिंब देखो, जो जो प्रकाश की किरण है वो कैसे चल रही है। पहले तो कहां गई बेटा, प्रकाश गई वायु से सघन माध्यम में, मतलब कांच के अंदर। कांच के अंदर दर्पण से टकराई, जब टकराएगी तो फिर दर्पण के अंदर ही चलेगी, टकराएगी तो कहां चलेगी, दर्पण के अंदर ही चलेगी। तो फिर से सघन से जब विरल में आएगी तो अभिलंब से दूर हटेगी फिर से। अच्छा, अभिलंब से दूर हटेगी, इस पॉइंट पर अभिलंब, इस पॉइंट पर अभिलंब, दो जगह अभिलंब डलेगा, ठीक है। तो अभिलंब से दूर हटेगी और कहीं ना कहीं आके इस मुख्य अक्ष पर प्रकाश टकराएगी और जहां टकराएगी वहां पर प्रतिबिंब बन जाएगा, सिंपल सी बात है, ठीक है। अच्छा, तो कुल मिला के दो बार प्रकाश को लेंस के अंदर चलना पड़ रहा है और एक बार प्रकाश जो है दर्पण से टकरा रही है। एक बार गई तो जाते समय दर्पण के लेंस के अंदर चली, फिर दर्पण से टकराई, फिर लौटते समय भी पहले दर्पण के पहले लेंस के अंदर ही चलेगी, उसके बाद बाहर निकलेगी। तो कुल मिला के दो बार प्रकाश जो है, प्रकाश किरण यहां पर मैं लिख दे रहा हूं, नोट पॉइंट याद रखिएगा। प्रकाश किरण जो है, ध्यान से देखिए, प्रकाश किरण दो बार लेंस माध्यम माध्यम में, जबकि, ठीक है, या दो बार लेंस माध्यम में चला है तो दो बार फोकस दूरी के हिसाब से मैं लिखूं, थोड़ा ज्यादा टेक्निकल शब्द हो जाएगा। प्रकाश किरण, ठीक है, ऐसा लिख देता हूं एक तरफ से, पहले लेंस में लेंस को मैं सघन माध्यम बोल लेता हूं, माध्यम सही रहेगा। या प्रकाश किरण पहले लेंस में प्रवेश करती है, लेंस में मतलब सघन माध्यम में, ठीक है, सघन माध्यम में प्रवेश करती है, फिर दर्पण से टकराती है, ठीक है, तथा परावर्तन के बाद पुनः लेंस में चलती है और अंततः अंततः बाहर, बाहर का मतलब विरल माध्यम, विरल माध्यम में आ जाती है। अच्छा, यहां पर रेफरेंस के लिए मैं बता दूं कि ये माध्यम वायु है, वायु को मैं विरल माध्यम मान के चल रहा हूं। ये लेंस जो है और वायु के लिए म्यू का मान कितना होता है बेटा, वन होता है, ठीक है। हालांकि कांच के लिए हम नहीं लिख रहे हैं अभी, लेंस मैंने लिख दिया है, बस काफ़ी है। पहले प्रकाश गई, टकराई, फिर लौटी, फिर आएगी, तो कहीं ना कहीं यहीं पर कहीं पर प्रतिबिंब बनेगा। तो मैं इसके लिए चित्र आपको दिखा देता हूँ। फिलहाल मुझे लगता है कि आप थोड़ा सा इतना तो समझ पा रहे होंगे कि एक लेंस है, लेंस को मैंने एक तरफ से पॉलिश कर दिया, तो लेंस का भी उसके पास गुण है और दर्पण का भी गुण है, दो गुण हो गए, तो दो फोकस हो गए उसके पास। अच्छा, ये जो स्टेटमेंट है ये क्या बता रहा है? ये स्टेटमेंट बता रहा है कि दर्पण दो बार चल रही है लेंस में, तो लेंस का दो बार फोकस इस्तेमाल हो रहा है, एक बार जाते समय एक बार आते समय। लेंस का दो बार फोकस इस्तेमाल हो रहा है, और कौन सा लेंस है? उत्तल लेंस है, तो फोकस क्या होगा? पॉजिटिव। फिर अवतल दर्पण पे टकरा के और लौट रही है, और अवतल दर्पण का फोकस भी इस्तेमाल होगा, लेकिन एक बार, मतलब दर्पण का दो बार फोकस और लेंस का दो एक बार फोकस। तो नेट अगर मैं देखूं, ठीक है, परिणामी फोकस अगर मैं इसका मान लेता हूं एफ है, एफ क्या है? परिणामी फोकस, परिणामी फोकस जो कि इसके लिए भी मैं मान सकता हूं सेम चीज, ठीक है। इसके लिए तो एफ एल है लेंस के लिए, और इसके एफ एम मान रखा है, ये टोटल एफ।
तो वन बाई एफ जो आएगा, ध्यान से देखना, one by F equals to अगर देखेंगे तो एक बार में चल रही है। अच्छा, इसका पावर भी लिख लेते हैं, टोटल फोकस तो ये मान लिया, पावर मैं मान लेता हूँ इसका कैपिटल पी है, इसका पावर मान लेता हूँ मैं, इसका पावर मान लेता हूँ ये पी एल है और इसका पावर मान लेता हूँ पी एम है, ठीक है। दर्पण का भी पावर होता है, दर्पण का पावर होता है माइनस वन बाई एफ, याद रखिएगा, ठीक है। तो one by F equals to हो जाएगा one by F L plus one by, अभी चिन्ह के साथ नहीं रखना हूं मैं, एफ मिरर, ठीक है। पहले दर्पण, पहले प्रकाश लेंस में गई, फिर दर्पण से टकराई तो उसका फोकस, फिर लौटेगी तो फिर से लेंस से ही लौटेगी, मतलब एफ एल। अब देखेंगे तो वन बाई एफ जो है वो निकल के आएगा two divide by F L, lens में दो बार चल रही है, plus one by F M, एक बार दर्पण में चल रही है। दर्पण वन बाई एफ एक ही है, one by F L, one by F L, तो टू बाई एफ एल हो गया। अच्छा, इसको हम लिख सकते हैं, या हम चाहें तो इसको ऐसा भी लिख सकते हैं कि P बराबर जो होगा वो होगा two times of P lens plus one times of P mirror, ठीक है। इसको हम पावर के रूप में भी लिख सकते हैं, ठीक है। अच्छा, एक चीज याद रखिएगा, नोट, दर्पण के लिए, दर्पण के लिए जो शक्ति होती है P बराबर होता है माइनस वन बाई एफ के, जो भी उसका फोकस होगा वो होगा माइनस वन बाई एफ के। ओके, माइनस वन बाई एफ लेंगे ना, सही है, यहां तक देख लीजिए, करेक्ट है बेटा, इज इट क्लियर? हम्म, देख लो देख लो देख लो, यहां तक समझ में आ रहा है? कोई डाउट है तो आप बिल्कुल कमेंट करके पूछ सकते हैं और कोई परेशानी नहीं आएगी बेटा आपको, बिल्कुल आपके डाउट का ध्यान रखा जाएगा। ओके, अच्छा, अब ये जो आपको फॉर्मूला दिख रहा है, कौन सा फॉर्मूला बेटा? ये फॉर्मूला। इस फॉर्मूले को लेके आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। यहां पर आपको जो फोकस दूरी दिख रही है वन बाई एफ एल, ठीक है, तो आपको एक बार बता रखा है मैंने कि लेंस के लिए हम देखो वन बाई एफ एल जो है ना, वन बाई एफ एल अगर निकालो तो टू से गुणा कर देंगे, टू बाई एफ एल हो जाएगा। जो एफ एल है उसका मान कैसे निकालेंगे बेटा? तो लेंस निर्माता से हम जानते हैं, वन बाई एफ किसके लिए निकालते हैं बेटा, लेंस के लिए होता है, लेंस निर्माता सूत्र लेंस के लिए होता है। वन बाई एफ एल जानबूझ के मैं लिख रहा हूं यहाँ पर, ये क्या हुआ करता है बेटा, म्यू माइनस वन और इंटू होता है one by R one minus one by R two के। हमने क्या मान रखा है बेटा यहाँ पर, आर वन बराबर प्लस आर, are to बराबर माइनस are, मान रखिए फटाफट से। वन बाई एफ एल अगर मैं देखूं तो बराबर हो जाएगा म्यू माइनस वन और ये आ जाएगा one by R one, R one की वैल्यू कितनी है बेटा, प्लस आर होगी बिल्कुल, तो आर लिख लेंगे और माइनस चिन्ह लगा है one by R two, R two की वैल्यू क्या है बेटा, माइनस आर, तो माइनस आर लिख ली। अच्छा ये हल होगा तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, आप देख लीजिए वन बाई एफ एल। हालांकि ये पिछली क्लास में मैंने करवा रखा है आपको, मैं चाहता तो डायरेक्ट यूज़ कर लेता, लेकिन मैं चाहता हूँ कि एक बार आप फिर से देख लीजिए। वन बाई आर और प्लस हो जाएगा वन बाई आर के, इसको हल करेंगे तो आ जाएगा वन बाई एफ एल बराबर हो जाएगा म्यू माइनस वन इंटू आ जाएगा टू बाई आर के। वन बाई एफ एल की वैल्यू हमें मिल रही है, इसको आप चाहे तो ऐसा भी लिख सकते हैं two times of mu minus one divide by R के, जो कि आ रही है पॉजिटिव। ठीक है, आप देखेंगे तो यहां से आप चाहे तो एफ एल की वैल्यू निकालेंगे तो आप निकाल सकते हैं। हालांकि आप देखें तो वन बाई एफ एल, इसको मैं क्या लिख सकता हूं, इस समीकरण को मैं समीकरण एक मान लेता हूं, इसको समीकरण में दो बोल लेता हूं। ठीक है, तो समीकरण एक में एफ एल की मान वन बाई एफ एल का मान रखें, या समीकरण एक को अगर मैं देखूं, समीकरण एक से अगर मैं देखूं तो क्या लिखा है, वन बाई एफ बराबर लिखा है two divide by F L plus one by F M, यही लिखा है। इसको हम लिख सकते हैं बेटा वन बाई एफ बराबर दो गुने one by F L plus one by F M. ठीक है, तो ये आ जाएगा वन बाई एफ बराबर दो गुणे वन बाई एफ एल का मान हमने क्या निकाला है, two times of mu minus one by R, तो ये हो जाएगा two times of mu minus one divide by R. ठीक है, और प्लस आ जाएगा वन बाई एफ एम। अच्छा, दर्पण के लिए हमने शक्ति आपको बताई माइनस वन बाई एफ, ये सूत्र है। ठीक है, आप अगर अवतल के लिए देखें तो ये आएगी बेटा पॉजिटिव, और उत्तल के लिए देखेंगे तो ये आती है बेटा नेगेटिव। तो अवतल के लिए देखेंगे तो ये क्या आ जाएगी पॉजिटिव। अवतल के लिए हम देखेंगे तो हमारे पास F M one by F M, हमारे पास कौन सा लेंस है, अवतल, सॉरी अवतल दर्पण के लिए देखेंगे। अवतल दर्पण के लिए देखेंगे तो क्या आएगा बेटा, पॉजिटिव आना चाहिए। अवतल दर्पण के लिए पॉजिटिव कैसे होगा, माइनस वन बाई एफ है, और F बराबर हम लिखते हैं, R बराबर होता है टू एफ के, तो F बराबर क्या हो जाएगा R बाई टू, लेकिन चिन्ह क्या लेंगे इधर की तरफ, तो minus R by two, minus minus क्या हो जाएगा, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस। ये सूत्र का माइनस है और चिन्ह परिपाटी के हिसाब से जब F लिखेंगे तो माइनस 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 क्या हो जाएगा प्लस। तो अवतल के लिए आप शक्ति देखेंगे पॉजिटिव आएगी, उत्तल के लिए देखेंगे तो नेगेटिव आएगी। क्लियर है? अच्छा, तो यहां पर हम देखेंगे तो पॉजिटिव आ रही है, मतलब हमें वन बाई एफ ही लिख लेना है, वन बाई एफ एम ही लिखेंगे, इसको नेगेटिव नहीं करेंगे। ठीक है, चूंकि हम जानते हैं, ध्यान से देखिएगा, चूंकि एफ बराबर होता है बेटा आर बाई टू के, ठीक है, इसलिए इसलिए एफ एम बराबर भी हम लिखेंगे क्या, आर बाई टू, क्योंकि इसकी त्रिज्या भी तो सेम है, इसकी अगर आर बाई, इसकी अगर देखो आर आर, बस चिन्ह प्लस माइनस है, तो इसका भी अगर देखें तो माइनस ही था, लेकिन माइनस करके हमने माइनस जब रखा तो माइनस माइनस यहां पर क्या हो गया, माइनस जब इस फॉर्मूले में रखेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, या आप चाहे तो इसको मैं ऐसा कर देता हूं, चलो एक बार ये आ जाएगा माइनस वन बाई एफ के, चिन्ह के हिसाब से लिखेंगे, सूत्रानुसार अगर देखेंगे तो माइनस, लेकिन फिर आगे करेंगे तो प्लस ही हो जाएगा, जब माइनस आर बाई टू रखेंगे तो प्लस हो जाएगा फिर से, तो आर बाई टू मतलब एफ एम की जगह मैं क्या पुट कर दूंगा बेटा यहां पर आर बाई टू। इसको सॉल्व करते हैं, यहां से इसको आगे ले चलते हैं, ये आ जाएगा वन बाई एफ बराबर दो दूनी चार mu minus one divide by R और प्लस हो जाएगा आर बाई टू, यहां रखेंगे तो टू ऊपर चला जाएगा, आर नीचे रहेगा, मतलब टू बाई are के। ठीक है, वन बाई एफ बराबर आप निकालेंगे तो आर और आर कॉमन है, आर आ जाएगा, यहां आ जाएगा mu minus one, four times mu minus one और प्लस टू आ जाएगा। जिसको हल कर लीजिए, वन बाई एफ बराबर आप देखेंगे तो ये आ जाएगा four times of mu minus four और प्लस टू बाई are, जो कि बराबर हो जाएगा बेटा चार माइनस चार में प्लस दो जोड़ेंगे तो माइनस दो बचेगा, मतलब हो जाएगा फोर म्यू माइनस दो बटा आर, या आप इसको लिख सकते हैं वन बाई एफ बराबर दो कॉमन ले लेते हैं तो दो कॉमन ले लेंगे तो आ जाएगा ये two mu minus one divide by R के। तो फोकस आप देखेंगे तो पॉजिटिव आएगा, रिजल्टेंट भी क्या आया है बेटा पॉजिटिव, पॉजिटिव फोकस मिलेगा। जब एक दर्पण और एक लेंस को हम संयोजित करते हैं तो जो हमारा रिजल्ट है वो किस प्रकार से निकल के आएगा, ये आपको एक छोटा सा रिप्रेजेंटेशन था। अच्छा, मैंने उत्तल लेंस को ही लिया था, अवतल को क्यों नहीं लिया था? थोड़ा सा एक बार मैं चाहूंगा कि आप डेरिवेशन को देख लीजिए। डेरिवेशन यहाँ तक तो आपको बता ही दिया था, लेंस निर्माता का सूत्र लगाया था। ये वाला डेरिवेशन का पार्ट समझ में आ रहा होगा आपको। अगर कहीं पर डाउट है बेटा तो आप बोल सकते हैं, ठीक है, निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
ठीक है। अच्छा, यहाँ पर याद रखिएगा कि चिन्ह जो है वो पॉजिटिव आ रहा है बेटा, ठीक है। तो चिन्ह पॉजिटिव है, ये याद रखें, ठीक है, ये याद रखें कि चिन्ह पॉजिटिव लिया है हमने। ओके, देख लीजिए एक बार, मैं आपको टाइम दे रहा हूं थोड़ा सा कि इसको आप देखें। हो गया। वन बाई एफ को आप लिख सकते हैं पी, तो इसको कैपिटल पी भी लिख सकते हैं, ठीक है। ये फॉर्मूला ऐसा बन जाए, या आप एफ बराबर अगर लिखना चाहें, अगर सिर्फ फोकस लिखना चाहें तो एफ बराबर लिखेंगे, तो क्योंकि ये वन बाई एफ बराबर इतना है तो इसको पलटेंगे तो आर ऊपर चला जाएगा, तो प्लस आर डिवाइड बाई आ जाएगा two times of two mu minus one. Okay, तो ये छोटी सी चीज़ है जिसका आपको ध्यान रखना है। अच्छा, मैंने आपसे कुछ देर पहले पूछा था कि हमने उत्तल के लिए ही लिया है, अवतल के लिए क्यों नहीं लिया, या अवतल को हम जो है पॉलिश नहीं करते, तो क्यों नहीं करते, ये अगर आपको पता है तो आप बता सकते हैं फटाफट से। यहाँ पर देख सकते हैं four mu minus two by R आ गया, पॉजिटिव आ गया। अवतल के लिए नहीं करते हैं, मतलब हम ये नहीं करते, मतलब आपको समझा दूं मैं कि क्या बोल रहा हूं मैं। जैसे मान लीजिए कि ये अवतल लेंस है, इसको थोड़ा दूर बनाते हैं, लेट्स से कि ये अवतल लेंस है, तो इसको हम जो है पॉलिश नहीं करते बेटा, या कर दे तो क्या होगा, वैसे तो नहीं किया जाता लेकिन कर दे तो क्या होगा। आप अगर देखें तो ये किसका कॉम्बिनेशन बनेगा, ये कॉम्बिनेशन बनेगा बेटा एक लेंस जो कि अवतल लेंस होगा प्लस एक दर्पण जो कि उत्तल दर्पण होगा, ठीक है। ये अवतल लेंस है और ये उत्तल दर्पण है, उत्तल दर्पण। अच्छा, अवतल लेंस के लिए आप जानते हैं कि पावर जो होगी वो क्या होती है, नेगेटिव होती है। इसके लिए पावर जो होती है वो पॉजिटिव होती है, सॉरी पावर जो होगी वो भी नेगेटिव ही होगी ना, उत्तल दर्पण है, हाँ तो नेगेटिव होगी इसके लिए, इसके लिए पॉजिटिव थी ना, अवतल के लिए पॉजिटिव थी, उसके लिए उत्तल के लिए नेगेटिव है, बिल्कुल उत्तल के लिए नेगेटिव है, ठीक है, तो नेगेटिव है। अब देखेंगे अगर इसमें हो क्या रहा है कि उत्तल दर्पण के लिए आप जानते हो कि सिर्फ दो ही स्थितियां होती हैं प्रतिबिंब बनने की, या तो अनंत पे होगा वस्तु तो फोकस पे बनता हुआ प्रतीत होगा काल्पनिक प्रतिबिंब, पहली बात तो यह काल्पनिक प्रतिबिंब ही बनाएगा, तो जब इसको छो इसको लगा देंगे तो वास्तविक प्रतिबिंब तो बन से रहा, कभी बनेगा ही नहीं, वास्तविक प्रतिबिंब कभी बन ही नहीं सकता इस कॉम्बिनेशन से, क्योंकि वो लगा है, कौन लगा है, उत्तल। अच्छा, ठीक है, ये हो गया। और छोटा भी बनेगा, आकार बहुत छोटा बनाएगा प्रतिबिंब का, ठीक है। ये क्या करता है, इसका एक दूसरा नाम है, इसके दूसरे नाम को थोड़ा सा सुनेंगे तो ज़्यादा आपको समझ में आएगा। इसका दूसरा नाम जो है बेटा वो है अपसारी लेंस। क्या नाम है इसका? अपसारी लेंस। अर्थात ये प्रकाश को फैलाता है। मतलब कि मान लीजिए कि यहां पर वस्तु है, ठीक है, यहां पर वस्तु है, तो जब प्रकाश इस पर ऐसे जाके गिरेगा, जैसे मान लो इस पर गया प्रकाश, तो ये क्या करेगा, प्रकाश को बेटा दूर फैलाएगा। एक्चुअली क्या होगा इसको समझते हैं, यहां पर गौर से देखिएगा, ये गया, अब ये माध्यम चेंज होगा यहां से, तो ये प्रकाश को इधर नहीं मोड़ेगा, प्रकाश को दूर मोड़ेगा। तो प्रकाश को ये दूर मोड़ना स्टार्ट करेगा, ये कुछ इस प्रकार से ऐसे प्रकाश यहाँ निकल जाएगा। अब देखेंगे प्रकाश दूर की तरफ चला गया। इसको जब हम पीछे की तरफ बढ़ाते हैं तो कहीं फोकस पे या कहीं पर कोई पॉइंट पर हमें मिलता हुआ दिखाई देगा, लेकिन आगे प्रकाश जा ही नहीं पाएगा, इधर प्रकाश जो है इस तरफ प्रकाश नहीं पहुंचेगा। प्रकाश गया कहां तक, अब अंदर देखिए क्या हो रहा है। प्रकाश यहां से तो इधर तक गया, लेकिन यहां पर टकरा गया। यहां पर जिस बिंदु पर टकराया इस बिंदु पर अवतल के लिए हम डाल देंगे अभिलंब। अभिलंब डालिए इस बिंदु पर, ये अभिलंब डाला, तो ये हुआ आपतन कोण आई, ये कोण क्या हुआ आई। तो जितना कोण आई बना है लेंस क्या करेगा, उतना ही कोण आर का बनाएगा, तो बनाएगा आर का, तो ये क्या करेगा ये, तो किरण कहाँ गई, परावर्तित किरण, परावर्तित किरण कुछ इधर जा रही है, तो कभी लौट के आएगी नहीं। तो प्रतिबिंब जो बनेगा बेटा वो काम का ही नहीं हमारे, ठीक है। इसलिए इस लेंस के लिए हम कभी भी दर्पण का संयोजन नहीं पढ़ते हैं, सिर्फ उत्तल के लिए पढ़ते हैं, क्योंकि उत्तल जो है प्रकाश को उधर ही मोड़ दे रहा है, और अवतल लेंस, उत्तल उत्तल लेंस के साथ साथ अवतल दर्पण बनता है, और अवतल दर्पण भी क्या करता है, प्रकाश को इकट्ठा करता है। ये भी वास्तविक प्रतिबिंब बनाता है, ये भी वास्तविक प्रतिबिंब, यहाँ पर ये भी आभासी प्रतिबिंब बनाता है, ये भी आभासी प्रतिबिंब, दोनों मिल गए तो फिर है ना नहले पे दहला हो गया, समझ रहे हैं। तो इसलिए इसको हम पढ़ते नहीं, ओके, ये इसलिए नहीं पढ़ा जाता, ये काम में नहीं है, यूजलेस है, हमारे यूज़ का नहीं है। कहीं पर यूज़ किया जा सकता है वो ज़रूरत के हिसाब से, लेकिन वैसे नॉर्मली हम इसको जनरली पढ़ते नहीं, ठीक। तो इस लेक्चर में मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज़ें जो मैंने बताई समझ में आई होंगी। ये एक छोटा सा प्रश्न है बेटा, इसको मैं थोड़ा हिंट दे देता हूं और ये आपका होमवर्क भी रहेगा। मैं कमेंट बॉक्स में चाहूँगा कि आप होमवर्क का आंसर ज़रूर दें, और मैं आप सबके जो है कमेंट पढ़ता हूँ। मैं हर एक वीडियो के जितने भी वीडियो पे कमेंट आपके आते हैं सारे मैं पढ़ता हूँ आराम से, और उस पर ध्यान भी देता हूँ। एक वस्तु पर्दे से कह रहा कि 1.50 मीटर मतलब 1.5 मीटर की दूरी पर स्थित है, जिनके मध्य में उत्तल लेंस स्थित है, मतलब कुछ इस प्रकार से है, कि मान लेते हैं कि ये यहाँ से यहाँ तक 1.50 मीटर है और वस्तु है यहाँ पर कहीं, यहाँ पर कोई वस्तु रखी है, ये ये वस्तु मान लेते हैं, ठीक है। अब कह रहा है कि इनके मध्य में उत्तल लेंस ये हो गया और एक इधर पर्दा है कहीं, एक कहीं इधर पर्दा बना हुआ है, ये पर्दा है जहां पर प्रतिबिंब बनेगा इसका, ठीक है। तो जो पर्दे पर प्रतिबिंब बन रहा है इसका आकार आप मान लीजिए एच, प्रतिबिंब का आकार जो भी बनेगा मान लेते हैं उल्टा बन रहा है, इतना बड़ा बन रहा है, बहुत बड़ा बन रहा है, कितना गुना, चार गुना। अगर ये एच है तो एच डैश जो बन रहा है वो क्या है, चार गुना बन रहा है। लेंस वस्तु का पर्दे पर चार गुना आवर्धित प्रतिबिंब बनाता है, चार गुना, ठीक है, प्रतिबिंब बनाता है। लेंस की स्थिति व फोकस बताइए, लेंस की स्थिति व फोकस बताइए। तो जो लेंस है वो कहां पर है, ठीक है, और फोकस बता दीजिए, इसका फोकस बताना है। एक्चुअली आपको लेंस की स्थिति मतलब आपको v बता देना है, v बराबर क्या होगा, ठीक है। तो v और f निकालिए और आवर्धन वगैरह आपको दे दिया है, आवर्धन के रूप में आपको पता है, इसको लगाइएगा। तो ये हिंट था आपके लिए। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये लेक्चर पसंद आएगा और नेक्स्ट लेक्चर में हम फिर से मिलेंगे। क्लास को शेयर करना, करना मत भूलिएगा और पसंद आए अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें, उनको बोले भी कि इसको क्लास को पढ़ो, लगाओ, सीखने वाली क्लासेस हैं। और जो भी यहाँ पर पढ़ाई जाती हैं चीज़ें आप लोगों को ध्यान में रखते हुए और सरल करके पढ़ाए जाने की कोशिश रहती है हमारी हरदम से, और ये कोशिश निरंतर चलती रहेगी। बस आप लोगों का थोड़ा सा साथ और हमारा प्रयास अगर रहेगा, साथ साथ काम करेंगे तो चलता रहेगा। तो फिर मिलेंगे आपसे। चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखिएगा जो बच्चे पहली बार देख रहे हैं, और वीडियो को शेयर करिएगा। चलिए बाय बाय, टेक केयर।